Punjab के झज्जल गांव के मास्टर जरनैल सिंह ने बहुत दुनिया देखी है। ग्रीन रेवोल्यूशन से आए बदलाव को इन्होंने अपनी आंखों से देखा है।
ਉੱਨੀ ਸੌ ਪੈਂਹਠ ਤੱਕ ਕੇ ਸੱਤਰ ਤੱਕ ਇੱਥੇ ਖੇਤੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਕੁਦਰਤੀ ਖੇਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਵਗੈਰਾ ਨਹੀਂ ਸੀ।
उन्नीस सौ पैंसठ तक, सत्तर तक यहाँ पे कुदरती खेती होती थी। तब यहाँ किसी भी तरह की कोई बीमारी नहीं थी। जब ग्रीन रेवोल्यूशन आया, केमिकल और स्प्रे आए।
ਗ੍ਰੀਨ ਰੈਵੋਲੂਸ਼ਨ ਆਇਆ, ਕੈਮੀਕਲਜ਼
केमिकल के बड़े बड़े बीस बीस चालीस चालीस लीटर के ड्रम आते थे। मैं देखता था कि लोग केमिकल्स की बोरियां कंधों पे, गाड़ियों में, ट्रकों में भर भर के लाते थे। मुझे तो देखकर हैरानी होती थी। इतना सारा जहर स्प्रे के द्वारा छिड़का जाता था। मुझे तो तभी यकीन हो गया था कि ये जहर सबको मार देगा, कोई नहीं बचेगा। इतनी सारी स्प्रे अनाज पे होगी तो नुकसान ही होना है।
ਇਸ ਦਾ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਾਲੂਮ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਕੀ ਅਸਰ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਫਸਲ ਤੇ ਕੀ ਅਸਰ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਦੁੱਧ ਤੇ ਕੀ ਅਸਰ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪਸ਼ੂਆਂ ਤੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜਾਨਵਰ ਜਿਹੜੇ ਮਰ ਰਹੇ ਉਹ ਕਿਉਂ ਮਰ ਰਹੇ ਨੇ।
किसी को मालूम नहीं था कि इसका जमीन पर, फसल पर, दूध पर क्या असर हो रहा है। इतने सारे जानवर किस वजह से मर रहे हैं।
ਸਾਡਾ ਵਾਤਾਵਰਨ ਨੇ ਜ਼ਹਿਰਾਂ ਨੇ ਖਰਾਬ ਕੀਤਾ, ਸਾਡੀ ਖੇਤੀ ਵੀ ਖਰਾਬ ਕੀਤੀ, ਸਾਡੇ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਵੀ ਖਰਾਬ ਕੀਤਾ।
इस जहर ने पर्यावरण को खराब किया, साथ में खेती भी खराब की, लोगों की सेहत भी खराब हो गई।
ਹੁਣ ਮੇਲੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ
आजकल मेले अस्पताल में लग रहे हैं। मैं अपने गांव की बात बता रहा हूं।
ਪੰਤਾਲੀ ਪੰਜਾਹ ਕੈਂਸਰ ਨਾਲ ਮਰ ਚੁੱਕੇ ਆ।
पैंतालीस लोग कैंसर से मर चुके हैं।
ਤਾਂ ਫਿਰ
इससे बड़ा क्या सबूत हो सकता है? देखिए जी, मैं कोई साइंटिस्ट नहीं हूं, मैं तो एक साधारण किसान हूं।
ਸਧਾਰਨ ਇੱਕ ਕਿਸਾਨ
लेकिन मैं जो ये तबाही देख रहा हूं, उसके जिम्मेदार ये पेस्टिसाइड और केमिकल ही हैं।
ਤੇ ਕੈਮੀਕਲ।
आया।
Pesticides का लोगों की सेहत पे क्या असर होता है, ये जानने के लिए हमारी टीम ने पंजाब को चुना, क्योंकि पंजाब का एरिया भारत का दो प्रतिशत मात्र है, लेकिन यहाँ देश में इस्तेमाल होने वाले पेस्टिसाइड्स का हिस्सा देश का पंद्रह से अठारह प्रतिशत है। आखिर इतनी भारी मात्रा में ये जहरीले पेस्टिसाइड्स क्यों छिड़के जा रहे हैं? इसका जवाब दिया खुद एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स के विक्रेता सुरेंद्र महेश्वरी जी ने।
पॉइजन है जी, पॉइजन, बहुत तगड़ा पॉइजन है, मोनोक्रोटोफास है ये। अभी यूनिवर्सिटी ने लिखा है सब्जियों के ऊपर ना यूज करो, हमने विजिटिंग कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है यूज मत करो, इससे कैंसर होता है, लेकिन फिर भी वो अवेयरनेस की कमी कह लो, कुछ भी कह लो, सभी लोग डाल रहे हैं। जैसे चालीस ग्राम पड़नी चाहिए, कंपनी वाले पहले तो गलती करते हैं, साठ सत्तर ग्राम कर देते हैं, हम उसको सौ ग्राम कर देते हैं, फिर वो कहता है यार सौ ग्राम क्या करेगी, वो उसको डेढ़ सौ ग्राम कर देता है, फिर उसका जो सर्वेंट उसको दो सौ ग्राम कर देता है, यानी चालीस ग्राम वाली दो सौ ग्राम पड़ रही है, तो इतनी ओवरडोज पड़ती है। कंपनियों ने हमारी ऐसे दौड़ लगा रखी है, सुरेंद्र जी आपके अस्सी लीटर हो गए, आप बीस लीटर और बेच दो तो आपको माइक्रोवेव मिलने वाला है, आप हज़ार लीटर कर दो, दो सौ लीटर और कर दो तो आपको रशिया का वशिया का टूर मिलने वाला है। ये अपने पैर पे आपको कुल्हाड़ी मारने वाली बात है। गेहूं तो हमारे बच्चे भी वही खा रहे हैं ना, वो जिस पे हमने वो स्प्रे करवाया।
गुरप्रीत एक समाज सेवक हैं। अपने आसपास के गांव में लोगों की लगातार गिरती सेहत देख गुरप्रीत ने एक सर्वे किया।
पूरी फूड चेन में पेस्टिसाइड घुस चुके हैं। सुबह जहर छिड़का जाता है, शाम को सब्जी आपके बर्तन में होती है बनने के लिए। ये जो सिनेरियो है ये पूरे पंजाब का है।
पंजाब के हजारों गांव में यही हाल है। लोगों की सेहत लगातार गिर रही है।
पहले तो कोई विरले विरले आदमी को सुनते थे कैंसर है, अभी तो हर एक दुनिया से कैंसर ही कैंसर के मरीज है जी।
हालात इतने खराब हैं कि राजस्थान के बीकानेर जिले के एक चैरिटेबल कैंसर अस्पताल जाने के लिए पंजाब से एक ट्रेन चलती है। भटिंडा से बीकानेर जाने वाली इस ट्रेन को cancer train कहा जाता है।
भैया cancer train कितने बजे आएगी?
ये नौ दस तक आएगी यार।
पूरी गाड़ी में कैंसर के मरीज होते हैं। मतलब कि जब हम रिजर्वेशन कराते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा सीरियस मरीज होते हैं, वो भी कैंसर के होते हैं। कोई उसमें मतलब कि जॉब वाला आदमी नहीं होता, कोई एन आर आई नहीं होता, कोई मतलब कि नौकरी पेशे से नहीं होता।
मेरी छाती में गांठें हो गई, फिर पूरे शरीर में गांठें ही गांठें हो गई। ससुराल वालों ने मुझे मेरी माँ के पास छोड़ दिया। मेरी माँ बहुत तकलीफ से मेरा इलाज करा रही हैं।